आगे काई स्लोग पढ़ते हैं किमिदं की द्रशं कस्य कस्मात क्वेत्य विशेशयन कस्मात क्वेत्य विशेशयन स्वदेहमपिनावईती योगी योगपरायण पढ़े एक बार किमिदं निरंतर ध्यान में लीन योगीयों की दर्शा का वरणन किया जा रहा है पिछले दिनों से भी हम उन योगीयों की चेश्टाओं के बारे में उनकी अनुभूतियों के बारे में सुनते आ रहे हैं यहाँ पर भी आचारे देव यही कह रहे हैं कि उन आत्म ध्यान में लीन योगीयों को क्या अनुभव होता है और उस अनुभव होने पर उनकी क्या दशा बनती है कैसा उनके अंदर उस अनुभव होने पर आनन्द आता है क्या उनको याद रह जाता है क्या वो भूल जाते हैं क्या उनके विचार में आता है क्या उनके विचार में नहीं आता है कहते हैं कि जब वह आत्म ध्यानी अपनी आत्मा का ध्यान करता है तो पहले तो जो सूत्र बताया था वो सूत्र के अनुसार वह अपनी आत्म भावना करता है एकोहम, निर्ममा, शुद्धो ये जो सूत्र थे ये आत्मा की भावना करने के लिए मुख्य आलंबन, स्वरूप, सूत्र है इसी तरह से स्वय संवेदन, सुव्यक्त, स्तनुमात्रो निर्थे इन सूत्रों का आलंबन लेते लेते जब वो धिहान करने में निश्णात हो जाता है तो उस समय पर जब वो चरम ध्यान की इस्थिती में पहुंच जाता है तब क्या होता है वो यहां बताया जा रहा है यह तो प्रारंब में क्या होता है आपने सुना जब तक मन में यह ध्यान रहा कि मैं यह विचार कर रहा हूँ मैं एक हूँ मैं शुद्ध हूँ तब तक यह सवी कल्प दशा कहलाते ध्यान की जिस दसा में अपने अंदर ये भावना रहे कि मैं यह कर रहा हूँ, मैं ऐसा हूँ तब तक वे सवी कल्प ध्यान की दर्शा कहलाते है फिर ऐसा करते करते जब व्योगी अपने आप में लीन हो जाता है और व्यशार भी उसके अंदर नहीं आता है कि मैं क्या कर रहा हूँ उस समय पर उसकी जो दशा होती है उसे कहते है निर्विकल्प ध्यान की दशा ये शब्द ध्यान सास्त्रों में आपको सुनने को मिलते हैं सविकल्प ध्यान, निर्विकल्प ध्यान ऐसे ही दो शब्द और आते हैं सविचार ध्यान और अविचार ध्यान जिस ध्यान में विचार चलता रहे वो कहलाता है सविचार ध्यान और जिस ध्यान में विचार न रहे उसे कहते हैं अविचार ध्यान आप जैन होकर के भी आपके शास्त्रों में इस सब्द उपलब्द हैं फिर भी आपको पता नहीं है कि ये ध्यान के लिए प्रियुक्त किये जाने वाले शब्द है और जो लोग ध्यान के अनेक शिविर लगाते हैं जो जैन नहीं हैं वो लोग भी इनी नामों को लेकर के ध्यान कराते हैं निर्विकल्प ध्यान की दशा अविचार ध्यान की दशा सहज योग ध्यान की दशा इन सब दशाओं का नामांकन करते हुए वो ध्यान करते हैं, करवाते हैं और उस ध्यान में वो उसी निर्विचार इस्तिती में ले जाते हैं निर्विचार इस्तिती के बारे में यहां बताया जा रहा है यद्यपी यह इस्तिती बहुत कुछ स्रावकों के लिए संभव नहीं है स्रमणों में भी किनी किनी ध्यान में लीन स्रमणों के लिए ही संभव होती है फिर भी अनेक स्रावक अनेक जगहों पर इस प्रकार से ध्यान के आकरसन के माध्यम से लोगों को निर्विचार इस्तिती में पहुचाते हैं और उस निर्विचार इस्तिती में पहुचाने का उनका ध्ये यही रहता है कि जब तक आप विचार सुन नहीं होंगे तब तक आपके मन के अंदर शांती नहीं होगी वैसा यहां पर लिखा जा रहा है वैसा उन्हें अनुभूत तो नहीं होता लेकिन उप्योग और प्रियोग तो इन्ही सूत्रों का किया जाता है आचरे कहते हैं जिस समय पर कोई ध्यान में लीन आत्मा अपने उस ध्यान की इस्थिती में उत्कृष्टता को प्राप्त हो जाता है जिसे हम कहते हैं परम ध्यान की दशा उस परम ध्यान की दशा में उसे क्या अनुभव होता है वो यहां बताया जा रहा है आप वह अनुभव भले ही ना कर सकें कि ये आत्मा है या अनात्मा है ये क्या है ये क्या नहीं है ये प्रस्नवी वहां पर उठेगा नहीं विचार में ये क्या है की द्रशम ये किस प्रकार का है ये विचार तभी तक उठेगा जब तक आपका ध्यान उस आत्मा में लीन नहीं हुआ और वह आत्मा के अंदर जब तक अनुभूती की आत्मा की अनुभूती की दसाउत पन्नुई तब तक ये विचार आएगा और जब आत्मा की अनुभूती होगी तो उस समय पर ये विचार नहीं आएगा कि ये क्या है ये किस प्रकार का है ये आत्म तत्व है तो किस का है ग्यान की अन्भूती है किस की है किस नैसे हो रही है क्यों हो रही है कहां हो रही है ये किसी भी प्रकार की विकलपात मकपरणती प्रसनात मकपरणती उस दिहान में उत्पन नहीं होती है क्या होगा आच्छारे कहते हैं इन सब विसेस्ताओं से मुक्त हो जाएगा इन सब विसेस्ताओं में उसे किसी भी विसेस्ता का कोई भी ग्यान नहीं होगा उसे तो बस केवल अनुभवात्मक दशा होगी अनुभव का मतलब जैसे आप कभी किसी वस्तू का स्वाद लेते हैं तो स्वाद लेते समय यदि आप से कोई पूछे ये कैसा है तो आप बता नहीं पाएंगे कैसा है अगर आप बतानी की चेश्टा करेंगे तो स्वाद छूट जाएगा जिस समय पर आप स्वाद ले रहे हों किसी बस्तू का उसी समय पर आप से कोई पूछे ये बताओ कैसा है मान लो किसी ने अच्छी खीर बनाई और आपके लिए दी कि आप इसे चख लें और बता दें कि ये कैसा है तो जिस समय पर आप चखेंगे जिस समय पर आपको स्वाद आएगा उस समय पर आप कहने ही पाएंगे और जिस समय पर आप कह रहे होंगे उस समय पर आपको कोई स्वाद नहीं आ रहा होगा क्योंकि स्वाद लेने का जो समय था वो चला गया और जिस समय पर आप कहेंगे वो समय जो होगा वो आपकी इस्मृती में कोई चीज पड़ी रह जाएगी तो उसको कहेंगे आप और उस समय पर आपको स्वाद नहीं आएगा स्वाद लेने की इस्थिती में आपको ये भी ग्यान में नहीं रहेगा कि ये क्या है, कैसा है, कहा है अगर आप अपने मन को उस ग्यान की इस्थिती में लगा देंगे तो आप सही स्वाद से भी बंचित रह जाएंगे कभी आप प्रियोग करके देखना, खाते तो आप रो जाना हो, लेकिन ग्यान के साथ आज खा के देखना एक चिम्मच खीर इस ग्यान के साथ खाना कि हमें कुछ नहीं सोचना है, सिर्फ इसका स्वाद लेना है और एक चिम्मच खीर इस भावना के साथ खाना है कि हमें इसका स्वाद लेकर के दूसरे को बताना है इसलिए स्वाद लेकर के जान कर के दूसरे को बताना है समझ मा रहा है अगर आप जागरत होंगे वीतर से तो आपको समझ में आएगा कि उन दोनों ही छोड़ों में आपको बहुत अंतर लगेगा अगर आपके अंदर विचार की दसा आगई कि हमें दूसरे को बताना है तो उस समय पर आपके स्वाद की जो अनभूती होगी वो नहीं होगी और जिस समय पर आप ये भूल जाएं कि हमें कोई मतलब ही नहीं किसी से हमें किसको क्या बताना हैं तो केवल अपना स्वाद लेना है जैसा है उसका आनंद लेना है उस समय पर आपको जो स्वाद अनभूत होगा वो स्वाद आपके लिए उस विचार की दसा में नहीं आयेगा ये निर्विचार और सभी चार दसा की इस्थिती होती है इसी तरह से आचारे कहते हैं जिस समय पर आप ये भावना करते हैं मैं एक हूँ, मैं अनादी, अनंत, जीव, स्वरूप हूँ, मैं ज्ञान, मैं, चैतन, मैं आत्मा हूँ, मैं शुद्ध, बुद्ध, परम, आनंत, स्वरूप हूँ ये सब आपकी सविचार ध्यान की इस्तिती है और इस सभीचार इस्तिती में आपको ये पता है कि ये क्या है, किस प्रकार का है, किस का है, कहा है ये सब आपको विसेस्ताओं के साथ जब तक जानने में आएगा तब तक वे ध्यान की चरम दशा नहीं होगी यहाँ पर चरम ध्यान में लीन रहने वाले योगियों की दशा का वर्डन किया जा रहा है कि उस समय पर वै केवल बस एक आत्मानू भूती अब उन्हें ये भी नहीं मालूम होगा कि यसी का नाम है आत्मानू भूती अगर ये भी कहना सुरू हो गया मन के अंदर आहा ये हुई आत्मानू भूती ये हुई ग्यानानू भूती तो समझ लेना स्वाद वहीं छूट गया क्योंकि आपके अंदर विचार आ गया कि ये हुई आत्मानू भूती माने आपको पता पढ़ गया पता भी नहीं पढ़ना चाहिए ये वहां की दसा का ववेडन किया आ रहा है सुन रहा हूँ जिस लेविल पर हम नहीं पहुँचे कोई वात नहीं लेकिन उसकी चर्चा है तो हम सुन करके पढ़कर के समझ करके समझ सकते हैं कि वो कितना आनन्द होता है उस आत्मानों भूती में जब आचारे कहते हैं आप अपने शुद्ध नैसे शुद्ध आत्मा कोई अपना धे बनाते हैं तो आपको ये जरूरती नहीं पढ़ती है कि हम अपने मन को कहीं और लगाएं मन को रोकें मन को विकारों से मुक्त करें लोग अनेक तरीके के प्रयास करते है लेकिन ये सम मन की पर्णतियां उस आत्मानों भूती के साथ में अपने आप बनती चली जाती है आप केवल बस आत्मा की और मन को उनमुक करें मन विकारों से मुक्त होता चला जाएगा कई लोग कहते हैं मन को पहले विकारों से मुक्त कर लो फिर बाद में आपके अंदर एक प्रग्या उत्पन होगी उस प्रग्या से आपको जो दिखेगा वही आत्मा होगा और यहां अचारे कहते हैं आपका मन विकारों से मुक्त होता चला जाएगा बस आप आत्म ध्यान में रुची बनाओ आया था न? यथा यथा समायाती संवित्त तत्त मुत्तम जैसे जैसे आप अपने उत्तम तत्त में संवित्तना को बढ़ाते चले जाएंगे रुची को बढ़ाते चले जाएंगे आपके अंदर बिस्यों की रुची गटती चली जाएगी और आपका मन विकारों से मुक्त होता चला जाएगा मन जब विकारों से मुक्त हो जाएगा अपने आप इस्थिर हो जाएगा और इस्थिर मन अपने आप आत्मा में लीन हो जाएगा आत्मा में लीन होने की इस्थिती में ही उस मन के अंदर ये विचार भी नहीं आता कि ये क्या है कहा है किस प्रकार का है कैसा है आच्छारे कहते हैं कि ये विचार की परणती भी आपके अंदर एक आपकी उस ध्यान की अवस्था से दूर करने वाली है ध्यान तो करना है तो ध्यान करने से पहले जो विचार होगा वे विचार आत्मक ध्यान ही कहलाएगा उसे हम सविचार ध्यान कहेंगे उसे हम व्यवहार ध्यान कहेंगे इसे निश्चे ध्यान कहा जाता है जो परम ध्यान की इस्तिती कही जाती है यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई विचार ही उत्पन नहीं होता मात्र शुद नैसे जो आत्मा की अनुभूती है बस उस अनुभूती का हुए आनंद लेगा और आचारे कहते हैं कि शुद नैसे होने वाली उस आत्मानुभूती का नाम ही ग्यानानुभूती है जो आत्मानुभूती है वही ग्यानानुभूती है क्योंकि आत्मा ग्यान से अलग नहीं है आत्मा की उसी अनुभूती का नाम ग्यानानुभूती है और उसी नए से उसे कहा जाता है जिस समय पर वह शुद्ध नए के माद्यम से आत्मानुभूती में लीन हुआ मने शुद्ध आत्मा की अनुभूती उसे हुई तो वो कहलाएगी शुद्ध नैसे आत्मानु भूती शुद्ध नैसे ग्यानानु भूती और ये आत्मानु भूती और ग्यानानु भूती की दशाम है उसके अंदर कोई विचार नहीं रहता है और विचार जहां आ जाता है वहाँ अपने आप में एक फासला बन जाता है फासला जानते हूं दूरिया जहां विचार आएगा वहाँ पर दूरी बन जाएगी और जहां दूरी बनेगी तो वहाँ पर अपना ही ग्यान अपने काम में नहीं आएगा कैसे एक उधारन से आप इसे समझे मालो कोई व्यक्ति डॉक्टर है जब उस डॉक्टर का लड़का बीमार होता है तो वे डॉक्टर उस लड़के का इलाज नहीं कर पाता है छूटी मूटी बीमारी की बात नहीं कर रहा है मान लो वो डॉक्टर हार्ड का सर्जन भी है और उसके बेटे के लिए अगर रोग हो गया है तो वो डॉक्टर उसकी सर्जरी नहीं कर पाएगा जो उसका पिता है जानते हो क्यों? उसका एक कारण ये है कि उसके विचार में फांसला बहुत कम है किसका फांसला? उसके ग्यान का और उसके विचार का फांसला क्यों कम है? क्योंकि उसे पहले अपना बेटा दिखाई दे रहा है और जब बेटा सामने आ जाएगा बेटे के रूप में वह जब उसको देखेगा तो वह उसके लिए ओपरेशन करी नहीं पाएगा क्योंकि उसे बेटे का मो सताने के कारण से उसके अंदर का विचार उसके ग्यान को जैसे काम करना चाहिए वैसे काम नहीं करने देगा इसलिए आप देखना कि जो बड़े बड़े डॉक्टर होते हैं वो अपने बेटों को अपने घर के परिवार के जितने निकट संबंदी होंगे उनका इलाश करने के लिए दूसरे डॉक्टरों के पास ले जाएंगे क्योंकि जहां पर उस मो भाव की दूरी होगी वहीं पर आपके अंदर उस ग्यान की परणती होगी और जहां पर वह मो भाव की दूरी कम होगी मो भाव आपको अधिक दिखाई देगा वहाँ पर आपके ग्यान की परणती भी काम नहीं करेगी यह हमेशा होता है यह ग्यान और विचार इन दोनों के बीच में जो फांसला होता है वे फांसला जितना अधिक होगा उतना आपका ग्यान बाहर की और काम करेगा और जितना वे फांसला कम होगा उतना ही आपका ग्यान काम करना बंद कर देगा जब विचार और ग्यान के बीच में फासला बिलकुल कम हो जाता है तो विचार छूट जाता है बस केवल ग्यान ही ग्यान काम करने लग जाता है ये परणती जब आ जाती है तो उस समय पर आचारे कहते हैं कि आपको कुछ भी मैसूस नहीं होगा केवल बस अपनी ग्यान मात्र की अनुभूती करना और उसमें जो आनन्द है वो दुनिया के किसी भी विसे में आनन्द नहीं है। उस आत्मा के उस ध्यान में और एकत्त की इस्थिती में जो आनन्द है वे आनन्द किसी भी प्रकार के विचार में नहीं है। और आनन्द प्यूर सुक मने वास्तविक आनन्द और वास्तविक सुक। इस सुक की इस्थिती में और क्या होगा तो आचरे कहते हैं स्वदेहमपीनावैती वह योगी जो योग में परायण होता चला जा रहा है वह अपनी देह को भी नहीं जानता है। देव को नहीं जानने का मतलब उसे अपनी देव की भी अनुभूती नहीं होगी वे देव का भी आभास नहीं करेगा उसे केवल आत्मा का ही आभास आत्मा का ही अनुभव होगा देव कहा है उसे कुछ पता नहीं है सुन रहे हो जब आप सुनते हो मुनी महराज के उपर उपसर्ग हुआ सियालनी खा गई और महराज अपने ध्यान में रहे कैसे रहे तो ये इस चरमदसा में जब होते हैं तब ऐसा होता है कि बाहर का दे भी उन्हें बाहर जैसा ही दिखता है और वे अपने आत्मा की इस्थिती में इतने इस्थित हो जाते हैं कि उन्हें इस देह के साथ कुछ भी होता रहे उसका उन्हें कोई परिग्यान नहीं होता वे इस देह के बारे में भी इस बात को नहीं सोचते कि ये क्या है क्या हो रहा है इस सूत्र के दो अर्थ लगते हैं एक अर्थ तो यह हुआ है कि किमिदम, कीद्रशम, कीद कस्य इस प्रिकार का विचार आत्मा के संबंद में नहीं रहता और दूसरा अर्थ इसका ये भी निकलता है कि देह के विसे में भी इस प्रकार का कोई विचार नहीं रहता कि ये क्या है, ये किस प्रकार का है, ये कहां है देह को कोई खा रहा है, काट रहा है, जल रहा है तो भी वह उसको सिर्फ बिना किसी वेदन के सिर्फ उसका वेदन करेंगे वेदन का मतलब होता है ज्यान करना एक वेदन जो सब्द है ये शब्द धीरे धीरे काल के कारण से इसका अर्थ बिगड गया अगर हम आचारे कुंदकुंद देव के समय में इस सब्द का अर्थ देखते हैं तो वहाँ पर वेदन सब्द का वो जब प्रियोक करते हैं वेदेदी मने वेदन करता है इसका अर्थ होता था समवेदन करता है अनुभवन करता है वेदना का मतलब होता है अनुभवन करना उसको ध्यान में जो अनुभव हो रहा है समझना उसका नाम वेदन कहलाता था और आज के समय पर वेदना का मतलब क्या होता है पीडा जो हमें पीडा होती है दुख होती है हम उसको वेदना कहते हैं और पहले इस वेदना को कहा जाता था अनुभव करना जो हम भीतर से अपने ग्यान के माद्यम से केवल अनुभव कर रहे हैं उसका नाम कहा जाता था वेदन इसलिए आचारे कहते हैं जिस समय पर यह आत्मा कर्म और कर्म के फलों से मुक्त होकर के केवल अपनी आत्मा का वेदन करता है उस समय पर यह ग्यायक भाव की अनुभूती करता है बाकी के समय पर इसी ग्यायक भाव की अनुभूती नहीं होती क्योंकि वे कर्म और कर्म के फल के वेदन में उसका उपियोग लग गया तो जब कर्म और कर्म के फल में उपियोग लगेगा तो उस समय पर उसको लिए वेदन होगा किसका उस पीड़ा का लेकिन एक स्थिती ऐसी होती है जिस स्थिती में पीड़ा को वे केबल पीड़ा के रूप में जाने और ग्यान को अपने ग्यान के रूप में जाने तो उस समय पर वे अपने ग्यान का वेदन करता रहेगा, ग्यान का समवेदन करता रहेगा, लेकिन उसे इस शरीर के विसय में ये प्रशन नहीं आएगा, कि ये मेरा शरीर है, इसे ये स्यालनी खा रही है, मुझको कश्ट हो रहा है, इस प्रकार की कोई समवेदना नहीं रहे तो वे बाहर कुछ भी होता रहे उस ध्यानी को योगी को उससे कोई भी हानी नहीं होती है समझ में आ रहा है ये ध्यान की उन चरम दशाओं में रहने वाले वो मुनिश्वर हुए हैं जिनके नाम हम पढ़ते हैं सुकोशल मुनी महराज सुकमाल मुनी महराज बाहर सब कुछ होता रहा लेकिन उन्होंने अपने अंदर ये विचार नहीं किया ये क्या है, कहां है, किस प्रकार का है ये उनके अंदर विचार ही नहीं आया और वे अपने निर्विचार ध्यान में लीन रहे उसी का परिणाम कि उन्होंने अपने धर्म ध्यान और शुक्ल ध्यान से अपना परिणाम नहीं गिराया और वह बाहर सरीर नश्ट होता रहा भ्रश्ट होता रहा लेकिन आत्मा में उसका कोई भी फरक नहीं पड़ा जानक भावो दुअह मिक्को आचरे कुंद कुंदेव कहते हैं ये अनुभव में आ रहा है बस वही एक मात्र मैं हूँ इसके अलावा और कुछ भी मैं नहीं हूँ शरीर भी उसको ऐसा लगेगा जैसे किसी पडूसी को वो देख रहा हो पडूसी का मतलब आपके बगल में कोई बैठा हो उसके शरीर को कोई कीड़ा काट रहा हो और आप उसको देख रहे हो सुन रहा हो आपको क्या होगा कुछ होगा आपको कुछ फरक नहीं पड़ेगा हो सकता है अगर आपका उससे मोह हो तो आपके अंदर भी परेशानी हो जाएग देख देख तो जो कीड़ा काट रहा है, देख देख तेरे को साप काट रहा है, और कभी ऐसा देखो, कि ये देखो ये पडोसी को कीड़ा काट रहा है, पडोसी को साप काट रहा है, पडोसी को मच्छर काट रहा है, ऐसे ही जब आपका सरीर आपके लिए बिलकुल पडोसी बन जाए क्या समझ माया कैसे बनेगा जब इस सरीर में एकत बुद्धी नहीं होगी तब आत्मा में ही उसकी एकत बुद्धी हो जाने पर ये सरीर उसके लिए बिलकुल परद्रब्य हो जाता है और उस परद्रब्य की इस्थिती में उसे ये लगता है कि ये जो शरीर में जो तो बिल्कुल अपने से दूर दिखाई देता है, पडोसी की तरह किसी दूसरे के सरीर में चुबन हो रही है, काटा जा रहा है, पीटा जा रहा है, अपनी आत्मा में कुछ भी नहीं, क्योंकि वे उसकी आत्मा का सरीर है ही नहीं, स्वै देह मपी ना वैती, अपनी देह को भी वे नहीं जानता है, तब कहलाता है, यह योगी बना योग परायण है, अब यह योग में परायण हो गया, जब तक सरीर की अनभूती तब तक योग परायण नहीं हुआ, सरीर का ज्यान छूट जाया है, तब वो योग में पारायण योगी कहलाएगा सुन रहे हो कितने बड़ी बड़ी उत्कृष्टता को लिये हुए शब्द है जो जैन दर्सन में योगी किसे कहते है इस तरह की योगी को योगी कहते है और आज के इस लौकिक जगत में आप देखोगे तो जो बड़े-बड़े आसन लगा ले एक पाउ पे खड़ा हो जाए एक टाउ को दूसरी जांक पे लगा के खड़ा हो जाए ताड़ासन लगा ले, मकरासन लगा ले उनका नाम योगी है जबकि वो तो सिर्फ देह और दे की अनुबूती कर रहे है और जेन दर्सन इतना अध्यात्म प्रदान दर्सन है कि इसमें कहते हैं कि जब तक आपको देखी अन्वूती हो रही तब तक कोई योगी नहीं है समझ मारा है ये योगी बाबा, ये योगी राम देव, ये योगी फलाने देव समझ मैंना कितने कितने बाबा और कितने कितने देव है लेकिन ये सब कहीं पर भी आत्मानु भूती से जुड़े हुए लोग नहीं है इसलिए ये योग तो खुब बढ़ जाते हैं और आत्मानु भूती से जुड़े हुए जो योग है इन में किसी को कोई इंट्रेस्ट नहीं आता है जबकि बास्तविक योगी तो वही होता है जो अपनी आत्मा में अपने मन वचनकाय को जोड ले उसी का नाम योगी योग का मतलब क्या है? जोड लेना, जुड जाना बोलते हैं न, इसका योग कितना हुआ? फाइव प्लस फोर इस उकल टू नाइन योग कर दिया जुड गया तो वह उन सब चीजों से बढ़ करके हो गया जिसको हमने अलग-अलग रखा था मन, वचन, काय इन सम्मे आत्मा की शक्तियां बह रही है और इन तीनों की शक्तियों को एकटा करके जब हम अपनी आत्मा में लगा देते हैं तो वही आत्मा की शक्ति, अनंत शक्ति की रूप में हमें अनुभों में आने लग जाती इसका नाम है योग और वही योगी इस प्रकार की अनुभूती में डूब करके फिर ये मन बचन काई से अपने आपको छुड़ा लेता है तो उसे कहा जाता है ये योग में पाराएंड हो गया मने पास हो गया अब इसके लिए करने लायक कुछ भी नहीं बचा ऐसी जब इस्थिति आती है तो उसी इस्थिति को कहा जाता है अपने सामाएक चारित्र की इस्थिति उसी को कहते हैं निर्विकल्प ध्यान की इस्थिति और उस इस्थिति में आने से पहले जो कुछ भी आपको अनभूती में आएगा वो सब आपको बस अपने किये कराए जो क्रिया कलाप हैं वही आपको अनुभव में आएंगे उसके अलाबा और कुछ भी अनुभव में नहीं आएगा आपके लिए कई अनुभव ऐसे होते हैं जिन अनुभवों में आप सब भूल जाते हैं आप कभी कल्पना करो अगर किसी नदी में खुब पानी हो जिस पानी में आप दूब गए आपको वहां बचाने वाला कोई नहीं है सुन रहा है उस समय पर उस पानी में जब कोई व्यक्ति डूब जाता है और उसे बचाने वाला कोई नहीं होता है उसे क्या-क्या ध्यान रहता है बताओ अब जब तक डूबोगे नहीं तब तक पता नहीं पड़ेगा क्योंकि मरे बिना जैसे स्वर्ग नहीं ऐसे ही डूबे बिना आपको जब तक मरना सन इस्तितिना हो जाए तब तक आपको पता ही नहीं पड़ेगा कि वहाँ पर क्या अनुभूती होती है और वो अनुभूती जिसको हो गई वो मर गया, वो दूसरी जगह पहुँच गया उसकी वो अनुभूती उस समय होकर के छूट गई लेकिन आप बास्तम में महसूस करेंगे उस समय पर जो अनुभूती होगी वो अनभूती आपके लिए कश्ट दायक तो होगी लेकिन वो बिल्कुल ऐसी अनभूती होगी जैसी यहाँ हो रही है आपको कुछ भी याद नहीं रहेगा ये भी ध्यान नहीं रहेगा मेरा मा कौन मेरी पिता कौन, मेरा भाई कौन मेरा घर कहा, मैं कहा बस आपको एक ही बात होगी कि पानी पानी के अंदर आपके अंदर जो अनभूती होगी वो सिर्फ एक घवडाहट की अनभूती होगी मैं मरना जाऊं, मैं मरना जाऊं, मैं मर रहाऊं बस एक घवडाहट की अनभूती इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं होगा उस समय पर और जब इस प्रकार की अनभूती उस समय पर आदमी मरते मरते तो कर लेता है लेकिन जीते जीते ऐसी चेतन्य अनभूती का अनभब नहीं करना चाहता जिसमें की जीवन ही जीवन है इसमें मरण नहीं है इसमें जीवन है ऐसी अनुभूतियों की कोई भी प्रक्रिया सुरू नहीं करता जिसमें कि बस केवल हमें अपनी आत्मा की ललक पैदा हो आत्मा के अंदर अनुभवन करनी की इच्छा जागरत हो और हमें कुछ भी नहीं करना बाकी का मैं सब भूल भी जाओ तो कोई फरक नहीं मरता हुआ आदमी जिस समय पर मर रहा होता है उस समय पर भी वह सब कुछ भूल जाता है उसे कुछ भी याद नहीं रहता है लेकिन वे मरते मरते भूलता है और यहां जीते जीते भुलाया जा रहा है यह बहुत बड़ा अंतर है वो धारन इसलिए दिया कि आपको थोड़ा सा लगे कि ऐसा भी अपने साथ कई बार होता है और जब कभी भी आपको कोई गहरी चोट लगती है कभी लगी कोई गहरी चोट कोई गहरा अक्षिडेंट हो आपके सामने आप देखोगे कुछ भी नहीं रहेगा एक दम से आप ऐसी स्थिती में पहुंचेंगे कि आपको एक छड़के लिए महसूस नहीं होगा कि मैं हूँ कि मैं कहा हूँ मेरा क्या है, मेरा किस प्रकार से मेरा कुछ है कुछ भी आपको अनभव में नहीं आएगा जब कोई अचानक से आपके सिर्परा करेके चोट मार दे अचानक से गाड़ी का एक्सिडेंट हो जाए अचानक से कोई बस्तू आपके उपर गिर पड़े, कोई भूकम पचानक से आए, आप किसी चीज में दब जाए एक दम से आपके सामने सिर्फ क्या होगा एक अंधेरा होगा और कुछ नहीं होगा और आदमी उसी एक छण में सदमे के कारण से भी मर जाता है और उस शण पर उसके लिए जो आगात होगा वो उसका इस्मरती से रहत हो जाना और उस इस्मरती से रहत होकर कि जो आगात के कारण से उसका मरण होता है तो उसी के कारण से उसे अपने अगले जनम में भी कोई इस्मरती नहीं रहती है कभी ये feeling आपको हुई होगी जब आपका accident हर व्यक्ति का accident हुआ होगा क्या समझ मारा जिसने कार चलाना सीखा स्कूटर चलाना सीखा यान की cycle भी अगर चलाना सीखा है तो बिना accident के तो कोई रहता ही नहीं कोई ना कोई कभी ना कभी fracture हुआ होगा हाट टूटी होगी पैर टूटा होगा हाट टूटे होगे कुछ ना कुछ हुआ होगा लेकिन आपने उस छड़ पर गौर नहीं किया कि उस छण हमारे लिए एक निर्विचार इस्तिती बनी थी वो निर्विचार इस्तिती केवल उसी समय बनती है अत्यदिक दुक्की इस्तिती में बनेगी या अत्यदिक सुक्की इस्तिती में बनेगी उधारन इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि ये निर्विचार इस्तिती का तो आपको अनवव है दुख वाली का उसको आप अनुहुत कर लें इसलिए बता रहा हूँ आपको क्योंकि इसका तो आपको अनवव ही नहीं, ये तो मुझे पक्का मालूम है, क्योंकि इस अनवव में उतरे होते, तब तो तुमारी ये दसा रहती ही नहीं, तब तो तुमारे सामने फिर कुछ और ही आनन्द होता, और हमेशा आकर के हमारे सामने बैठते, कहते महराज, आत्म की बात सुनने में भी आनंद नहीं आ रहा हो ऐसे भी लोग हो सकते हैं कि महराजी बोलते क्या रहते हैं अब जो बिसाय होगा वो यह तो बोला जाएगा तो यह जो चरम इस्तिती है आनंद की इसको आपने अनभूत किया ही नहीं और जो अनभूत किया है वो उस छण जैसा आ यह आपको लग रहा है मैं उस छण की तुलना आपको यहां से करा रहा हूं उस छण को आप याद करो जब आपको कोई एक्सिडेंट हुआ हो गहरा सुनू रहा हूं और उस समय पर आपको क्या लगा आप यह भी भूल जाओगे कि क्या हुआ यह भी धान नहीं रहेगा ऐसा कई बार होता है, सब के साथ होता है, हमारे साथ भी कई बार हुआ है. कई बार ऐसे accident होते होते बच्चते हैं, मुनी अवस्था में भी ऐसा हो जाता है. जवलपुर की बात है, आचाएर महराज जवलपुर से एक गाउँ पड़ता है, सहजपुर. महराज पीछे चल रहे हैं, कोई अपने साथ दो महराज, कोई तीन महराज, ऐसे सब चल रहे हैं, पीछे सराबक चल रहे हैं, ग्रहस्त चल रहे हैं, सब चल रहे हैं, पूरा सब कुछ, पूरा जलसा चल रहा है साथ में, दूर दूर तक लाएने दिख रही है सुन रहे हो और खुता क्या है जिसके साथ जो होना होता है वो उसके साथ ही होता है हमारे साथ भी कई महराद चल रहे है पीछे चल रहे है आगे चल रहे है और पता नहीं एक छण में क्या हुआ जिस रोड पर चले जा रहे हैं उसी रोड पर साइड से एक ट्रक निकलता है और वो ट्रक जैसे भगल से निकला एकदम से आवाज आती है चर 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 और एकदम से वही पर استमवित हो करके खड़ा का कड़ा रहा जाता हूं एकदम आखों के सामने अधेरा कुछ भी जैसे कुछ बहुत कुछ गटेत होने वाला हूँ एकदम से आवाज आई कदम वहीं रुक गए महराज साथ में चल रहे थे पीछे के पीछे रह गए आगे के आगे ट्रक एकदम से पास हो गया मुश्किल से 2-3 सेकंड नहीं लगे होंगे और एकदम से समझ में नहीं आया कि ये हुआ का ये चरचर की आवाज कहां से आई एकदम से अंधेरा कैसे हो गया आखों के सामने और वहीं खड़ा रह गया कि कुछ हो ना जाया इसलिए वहीं पर एकदम से रोग दो अपने आपको क्या हुआ वो जो ट्रक निकला था वो ट्रक उपर जो पेड़ थे उसकी जाड़ी से टकराया और उसकी जो साखा थी वो साखा उससे टूटी और ट्रक बगल से पास हो गया और उसकी साखा टूट करके बिलकुल ऐसे सिर के ऊपर से निकली एक बाल का अंतर कहना भी बड़ा कहला है छूती हुई बिलकुल सामने सामने जैसे मैं देख रहा हूँ मत्यू सामने सा रही हूँ ऐसे सू के सामने से निकली सिर्फ पे कुछ नहीं हुआ जंगा के आउपर टकराई टेड़ी मेड़ी थी तो जंगा पे टकराई और जंगा पे खरोंचाई और वो नीचे गिर पड़ी एक दम से आँखें खोल करके देखा लगा कि बहुत कुछ टल गया सुन रहा हूँ बहुत कुछ टल जाता है बहुत कुछ अपने अंदर ऐसी अल्प आयू की भी इस्तितियां रहती है जो इस सैयम के प्रभाव से भी टल जाती है अगर हो सकता है उस समय पर मानलो सैयम नहीं होता असैयम दसा में होते कहीं किसी गाड़ी में होते बैटे होते तो वो ट्रक से किसी ना किसी इस्तिती में एक्सिडेंट होता है वो कोई बहुत बड़ा एक्सिडेंट भी हो सकता था लेकिन अगर कुछ ऐसी दसा है तो उसके कारण से भी बहुत कुछ टलता है और जब ये टल गया एक छण उस समय पर क्या अनभूत हुआ मैं वोई अनभूती तो आपको बता रहा था जो एकदम से सामने निर्विचार इस्तिती आती है कुछ भी याद नहीं रहता है कुछ भी याद नहीं रहता है मैं कौन, कहा, कैसा, किस प्रकार का आपको कुछ भी याद नहीं आएगा ये जो निर्विचार इस्तिती हमारे लिए ऐसे आगहातों के समय पर आती है कश्टों के समय पर आती है वो निर्विचार इस्तिती ऐसी आत्मा के अंदर आनंद के समय पर भी आती है लेकिन उस इस्तिती में उस आनंद से कोई भागता नहीं है और इस इस्तिती में तो डर लगता है एकदम शौक लगता है क्या हो गया एकदम अंदकार सामने और फिर जब देखा कि ये इसकी चरचर की आवाज थी ये लकड़ी यहां से तूटी पूरा संग चल रहा है आगे पीछे किसी के साथ कुछ नहीं जिसके साथ जो होना होता है इसको कहते हैं बाल बाल बच जाना सुना है न आपने बाल बाल बच गए बाल बाल का मतलब बाल के बरावर वो म्रत्यू सामने आई और वो सामने सामने से टल गई बच गए जब आचारे महराज को साम को जाकर के बताया कि ऐसा ऐसा हुआ था रास्ते में तो आचारे समू में चलते हुए भी पूरे समू में किसी के साथ कुछ नहीं और जिसके साथ होना है उसी के साथ हो जाता है अचानक से हम ये भी नहीं समझ पा है कि हमारे साथ वाले आगे पीछ चल ले ते ये गए कहां कुछ पता नहीं कहां से ये अपने-अपने अलग-अलग साहिट पगड़ लिए और जिसके साथ जो अनुभूती होनी थी वो उसके साथ हो गई यह हमेशा होता यह ध्यान रगना अपना कर्म इतना अपने साथ में एक अत्व के साथ मिला हुआ रहता है कि अपना ही कर्म अपने को फल देता है और उस फल देते समय पर जो अपने मन में विचार आता है वो एक केवल अपने लिए ही होता है और किसी के लिए नहीं होता है आप कई लोगों के साथ यात्रा करें कई लोगों के साथ आप जाएं लेकिन अगर आपके साथ ही घटित होना है तो आप देखोगे, प्लेट फॉरॉम पर सब एक साथ उतरे, एक साथ बैठेंगे, एक साथ गाड़ी आने वाली होगी, गाड़ी आएगी, लेकिन अगर आपकी बुद्धी, आपके करम, अगर कुछ इस तरीके के तीब रहोंगे, एक दम से सब तितर वितर हो जाएंगे, व इसके साथ जो होना होता है, वो उसी के साथ हो जाता है, ये करम की दसाएं हम खुब भुगतते हैं, ये निर्विचार दसाएं हम खुब भुगतते हैं, लेकिन ये सब दुख के साथ होती हैं, यहां आचारे कहते हैं, जीते जी देखो इसको, ये शरीर तो कई बार इसी त आत्मा का आनन्द आ जाए, ये समझ लो, कौडी के दामों में तुमने रतन खरीद लिया, रतन, कौडी के दाम मनें, जो ये कौडियां होती हैं, जो किसी जीव के छूटे हुए सरीर होते हैं, उन कौडियों का कोई उपयोग नहीं है, लेकिन उससे तुमने रतन खरीद लिय क्योंकि आत्मा की अनुभूती इस सरीर के साथ कर लेना मने इस सरीर की इस्थिती तो कौडी की तरह है किसकी कीमत तो कौडी के बरावर और इस से उस रतन की अनुभूती कर लेना जो अपना सम्यक दरसन, ग्यान, चारे, त्रे, इन तीनों का एक साथ परिणमन होना या इन तीनों की उस साम में दशा में आत्मा की जो इस्थिती बनती है उसका अनभवन करना ये उस कोड़ी से रतन खरीदने के समान है मरते तो बहुत से लोग है निर्विचार तो सब हो जाते हैं कई लोग तो बेहोस पड़े होंगे दुनिया के अंदर सुन रहे हो मैनों मैनों तक बेहोस पड़े रहते हैं लेकिन निर्विचार ध्यान में नहीं है ध्यान में अनभुती होगी आनंद होगा और ऐसा आनंद आएगा कि सब बाहर की चीजें आपको फीकी लगने लगेंगी उस ध्यान को यहां का जारा ये योगी की जीती जागरत अवस्था है ये जागरत अवस्था की निर्विचार अनभुती है और वो मरण से पहले होने वाली निर्विचार अनभुती है उस निर्विचार अन्भूती में तो हमें पीडा के अलावा कुछ नहीं होगा लेकिन इसमें हमें आनंद ही आनंद मिलेगा ऐसी जब इस्तिती आजाती है तो आचारे कहते हैं ये अंतरंग चारित्र कहलाता है ये सामाइक चारित्र कहलाता है फिर बाहरी उसके लिए कुसी प्रकार के जो चारित्र हैं इन बाहरी चारित्रों में उसे कोई फरक नहीं पड़ता कुछ अच्छा बुरा कोई उससे कुछ भी कहे उसके लिए कोई फरक नहीं पड़ता ऐसे भी लोग आपने देखे होंगे सुने होंगे जिनसे कुछ कह दो उन्हें कोई फरक नहीं पड और बुरा के दो तो भी फरक नहीं पड़ता क्योंकि अच्छे बुरे की इस्तिती ये हमारे अंदर तभी तक अनभूत होती है जब तक हमें भीतर अपने आप में रहना नहीं आता या हमारा भीतर से अपना आत्मिक चारित रुत्पन नहीं होता तब तक ये व्यवहार में कह जाता है इसे छोड़ो इसे गहन करो इसको हे मानो इसको उपादे मानो ये सब बाहर बाहर रहता है ये अच्छा है ये बुरा है इससे बचना इसको पगड़ना ये सब बाहर बाहर कहलाता है लेकिन जब अंतरंग के चारित्र की इस्तिती आती है तो उसमें बाहर की कोई भ आशी होती है, ना बुरी होती है, इसलिए आप देखोगे, अगर मुनी महराज के लिए कोई ये भी कह दे, कि आप ने ये हत्या की है, आप ने ये चोरी की है, तो अगर वास्तम में मुनी महराज अपनी आत्मा में रहने और अपनी आत्मा में मगन होने के आनंद में रहने व प्रास्त्रों में ऐसी भी आती है, एक मुनी महराज के लिए एक व्यक्ति सामने सामने कहता है कि महराज हमारा रत्न आपने चुराया है, और मुनी महराज जान रहे हैं कि इसका रत्न कहां है, लेकिन वो बोल नहीं रहे हैं, और वो रत्न कहां चोरी चला गया, जिस समय पर प पढ़गाहन के समय पर मुनी महराज को उस सेठ ने रतनों के विधी से पढ़गाहन किया और वो ले जा करके उसने चौके के बाहर वो सब रख दिया हुआ क्या एक मोर आया और उस मोर ने उसको कंकर समझ करके उस रतनों को उठा लिया गले में ले लिया और वो जा करके बैठ गया, क्या समझ भारा है, देखें न मौर तो, राजिस्तान में तो खूब रहते हैं, यहां पर भले ही कम है, लेकिन इधर सिंगोली बागड में तो खूब है, अवे मौर जब उस कंट में रतन को लेकर के चला गया, पेड़ पर बैठ गया, तो इधर कहीं कोई इनों ने ही तो वो रतन अपने हाथ में नहीं ले लिया, कहीं इनने पीछी में छिपा लिया हो, कहीं गायब कर दिया हो, कहीं कमंडलू में डाल लिया हो, सब कुछ संबभ है, मौनी महराज से वो अनेग रूप में बात करता रहा, पूशता रहा, क्या हुआ है लेकिन कहेंगे कुछ नहीं क्योंकि उन्हें बाहर की किसी भी बात से कोई मतलब ही नहीं अब वो मुनी महराज के लिए कहते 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 जब उसे लगा कि अब कुछ भी बात नहीं बन रही हो मुनी महराज सीधे-सीधे नहीं मान रहे हैं, तो उसने फिर ये भी कह दिया, महराज मुझे बिलकुल शक है कि ये रत्न आपके ही पास होगा, समझ महरा है, फिर भी मुनी महराज बिलकुल मस्त अपने आप में, कोई फरक नहीं उन्हें, अगर उस सेट ने उनसे कह भी दिया, महराज हमें लग रहा है, रत्न आपके पास में, आपने चुराया, यहाँ तक भी बोल दिया, फिर भी मुनी महराज हैं और आप से कोई कहे कि आपने चोरी की है तो आप उसको पागल समझोगे कि क्यों बेवजय की बाते कर रहा है और अगर आपने चोरी की होगी तो आप उसके लिए तुरंट रियक्ट करोगे आपको लगेगा कि ये कहीं मेरा भेद न खोल दे तो आप उसके लिए योजना बनाओगे और आप उसके उपर अनेक प्रकार से आक्रमण करोगे समझ मारा है जूट होता है वीतर तो वे बाहर के भी उस कार के रूप में प्रतिक क्रिया के रूप में प्रकट होता है और अगर वीतर सच होता है तो वे कभी भी आपके लिए प्रतिक्रिया की रूप में नहीं आएगा अगर आपसे कोई कह भी दे मालो आपने किसी का कतल नहीं किया और कोई आपसे कह दे तुमने कतल किया है तो क्या कहोगे उससे कैसी विबकुभी की बाता कर रहा है कि पागल हो गया तुम आपके मन में एकदम से यही भाव आएगा और यह भाव क्यों आया क्योंकि आप भीतर से सच है और अगर आपका कहीं पर भी उसमें कोई योगदान होगा मन से बचन से काय से तो तुम डर जाओगे उससे कहोगे भाईया तुझे कहां से पता पड़ा किसी से कहना नहीं किसी भी प्रकार से आप उस प्रक्रिया को रोकने की दिवस्ता करोगे मुनी महराज उस समय पर बेटे हैं और उस समय पर सब देख रहे हैं सब सुन रहे हैं सुन रहे हो सो तो नहीं गए उस सेट के मन में इतना विकार आगया उस रतन के कारण से उसके पास में एक डंडा पड़ा था सुन रहे हो उसने डंडा उठाया और कहा महराज बता दो मैं आपसे बोलते बोलते थक गया हूँ अगर आप नहीं बताओगे तो मैं ये डंडा मारने वाला हूँ सुन रहे हो और उसने क्या किया ऐसे डंडा मार करके दिखाया और वो डंडा टूट गया और टूट करके उचका और उचक करके उसी पेड के उपर जो मोर बैटा था उसके कंट में लगा और वो उसके अंदर से मड़ी निकल करके बाहर आ गई समझ मारा है उसी पेड के नीचे मुनी माराज आकर के बैटे सामाई कर रहे थे और वो सरावक पीछे पीछे चलाया माराज मेरा रतन खो गया ये इस्थितियां बनती है मुनी माराज को कोई फरक नहीं ये कहलाता अंतरंग चारित्र हम आपको ये बताना चाह रहे कि जब कोई व्यक्ति इस प्रकार के अपने अंतरंग चारित्र में लीन होने की योगिता ले आता है तो बाहर की किसी भी चेष्टाओं से किसी भी कहने की बुराईयों से अच्छाईयों से कोई फरक नहीं पड़ता आप उनसे कहो महराज आप तो बहुत बड़े योगी हो आप तो बहुत बड़े ध्यानी हो आपकी बहुत बड़े तपस्वी हो उन्हें कोई फरक नहीं पड़ेगा आप उनकी बुराई करो महराज आप तो ऐसा करते हो आप ऐसा करते हो कितनी भी निंदा करो आपकी वहाँ निंदा हो रही आपकी वहाँ निंदा हो रही उन्हें कोई फरक नहीं बढ़ेगा अगर भीतरी चारित्र होगा तो जहां भीतरी चारितर नहीं है वहां वो बाहरी बातों में उलजने लगेगा क्योंकि मतलब ही क्या है दुनिया हमारे वारे में जानेगी कितना और जान कितना पाएगी जिसको अपनी आत्मानु भूती में आनन दाने लग जाता है वह बाहरी अच्छाई बुराईयों से उपर उठ जाता है और उसके अंदर जब यही संवेदन होने लगा कि वह अपनी देव को नहीं जान रहा है तो अब दूसरे की देव को क्या जानेगा? यह फलाना चंद है, यह फलाना आदमी है इस दूसरे की देव को क्या जानना? और उसकी देव को जानकर के उससे क्या अपने उपर सुख और दुकार उपन करना? तुझे जो करना है वो तू कर, अपना काम जो है वो मैं कर रहा हूँ समझ मारा है? उसको कहते हैं योगी योग पराइड है योग में पारंगत हो गया अब उस योगी को दुनिया की कोई भी ना अच्छाई चू सकती है ना बुराई चू सकती है वे तो अपने आप में ही आनन्दित रहता है बाहर की किसी भी कलपनाओं से उसके अंदर कोई भी फर्क नहीं आता है उसका नाम योगी कहलाता है समझ मारा है ऐसी योग की ये उतकरष्ट अवस्थाएं है इनका वर्डन आप सुर रहे हैं यही बहुत बड़ी बात है नहीं तो आपको ये वर्डन सुनने में भी आनन्द नहीं आए लेकिन इन चरम अवस्थाओं में जो आनन दाता है आप समझो उनका चरित्र कितना उठ चुका होता है उसे कहते निश्चे चारित्र अंतरंग चारित्र जहां पर उनके अंदर बाहरी किसी भी परणती का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है उस चारित्र की इस्तिती में रहने वाले योगियों का यहां पर वरणन किया गया है और यह वरणन अब धीरे धीरे समापती की ओर भी है क्योंकि पहले जहां से वरणन सुरू हुआ था वहां पर आपको सब बताया था धन में क्या होता है, काम भोगों में क्या होता है उन सब से हटा करके आपको आत्मा की ओर लाया गया और आत्मा में जब आपके लिए लिन्ता के जब यह उपदेश दिये जा रहे हैं तो इन उपदेशों के अनुसार जो चलेगा उसका मन अपने आप विकारों से मुक्त होता चला जाएगा क्योंकि मन तो एक विचार की दसा है उसको जैसा विचार दे दो वे उसी विचार में स्थिर होने लग जाता है तो मन के अंदर पहले विचार दे दिया गया कि देह का सुरूप क्या काम भोगों का सुरूप क्या धन का सुरूप क्या जब मन ने सब समझ लिया तो अब उसे विचारों से मुक्त करने के लिए कोई भीतर से कोई आयाम नहीं करना कई ध्यान के सिवरों में जो अजेन लोग होते न अनिक प्रकार के जो ध्यान चलते दुनिया के अंदर उन ध्यानों में वो क्या करते हैं कि मन के अंदर की विकारों को निकालने के लिए मन के अंदर मन को पीडित करते हैं कैसी पीडित करेंगे जैसे मालो आपको एक ही इस्थान पर एक ही आसन में आपको स्वांस की गती के माध्यम से कुछ सेंसेशन कराएंगे जब आपकी स्वांस की गती चलेगी आपका मन थोड़ा इस्थिर होगा तो मन भीतर से पीडा को प्राप्त होगा क्योंकि जब किसी पर अनावस्यक ज़्यादा जोड़ डाला जाता है तो उसे पीडा होती है तो मन को भी जब पीडा होती है तो मन की पीडा को सेहन करके वो कहते हैं कि ये जो आप सेहन करोगे ये आपकी मन के अंदर के विकार निकल रहे है आप रागद्वेश से मुक्त हो रहे हैं जबकि आचारे कहते हैं ये रागद्वेश से मुक्त होने की कोई प्रक्रिया है ही नहीं रागद्वेश से मुक्त होने की सबसे अच्छी प्रक्रिया जो जेन दर्सन के अंदर बताई वो दुनिया में किसी भी दर्सन बने आत्मा अपनी नित्य है आत्मा अपने ग्यानादी गोड़ों से भरा हुआ है उस मन को बस एक इंट्रेस्ट इतना पैदा करा दो कि वो मन आपका आत्मा में लगने लग जाएगा तो मन अपने आप बाहर आकर के रागद्विस में कमी करने लग जाएगा उस मन को भी आपको पीड़ा देने की जरूरत नहीं है मन को बस समझाने की जरूरत है कि ये सब रागद्विस के कारण है इन कारणों में अपने को नहीं उलजना इसलिए वो मन जब आत्मा की भावना करने लग जाता है अच्छे तरीके से प्रस्तुत करती ये भी मैं आपको बता दूँ क्योंकि आपको पता नहीं दुनिया में कहां क्या हो रहा है ये चीजें सब दुनिया में हो रही है ये जो प्रक्रिया है इतनी सहसरल है कि इसमें आपको कुछ करने की जरूरती नहीं है केवल मन को आत्मा की भावना से युक्त करना और जब आत्मा की भावना से युक्त हो जाएगा तो सरीर के प्रती उसकी भावनाएं अपने आप अनासक्त रूप में होने लगेंगी उसके अंदर अपने आप सरीर जड़ पदार्थ के रूप में भासित होने लगेगा जब ये होने लगेगा तो मन अपने आप विकारों से मुक्त होने लगेगा आपको कोई कष्ट करनी की दिरूरती नहीं है इसलिए आचरे कहते हैं भावनाओं के माध्यम से मन को सुधारो अच्छी भावना है आत्मा की भावना है जुतनी करोगे उतना आपके मन के अंदर इस सरीर संसार और भोगों से विरक्ती प्राप्त होगी ये इसका अर्थ है इस तरह से ये अध्यात मलीन योगी की दशाका आपको वर्डन किया एक पांच मिनट सीधे बैट करके एक अच्छी चेन की स्वास ले लो